इन खूबसूरत gerbera के संग आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं अनन्या, ananyascorner में। दोस्तों, पिछले दो महीने पहले मैं एक वीडियो डाला हुआ था हॉर्न मील के ऊपर, और जिसका प्रयोग मैंने अपने gerbera के साथ किया था और मैंने आप लोगों को बतलाया भी था मैं अपडेट दिखाऊंगी। तो ये अपडेट वीडियो भी है और कुछ टिप्स ही मैं देने वाली हूँ जो मैं अभी gerbera के साथ कर रही हूँ डेली बेस पे। तो वीडियो तो मैं डेली शूट नहीं कर पाती हूँ, तो आज की ये वीडियो स्पेशल होने वाली है, अंत तक ज़रूर देखिएगा। जो भी गार्डनर है सबके यहाँ gerbera Plant तो होता ही है, क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत विंटर का flowering plant है और ये perennial plant जो है, तो इस समय इसे ग्रो करने का तो एकदम टाइम नहीं है, आप इसे विंटर से पहले ही लगाएं। लेकिन हाँ, जिनके पास है ये प्लांट, मैं उनके लिए कर रही हूँ। देखिए, मैंने हॉर्न मील जो दिया था उसके बाद ये फ्लावरिंग हो रही है, और तो इसके फ्लावर और इसके फ्लावर के जो साइज होते हैं, इसके स्टिक के जो हाइट होते हैं, सब लेकिन विंटर के जैसा ही है, ठीक है। तो हॉर्न मील का वो चमत्कार है। और इसके बाद मैं दिखाऊंगी, देखिए monsoon का सीज़न है तो हमें क्या करना चाहिए और हमें क्या नहीं करना चाहिए। देखिए क्या करना चाहिए, ये जितने भी सरे गले पत्ते हैं इसको लेकिन आपको डेली वेज में चेक करना है। मैं डेली चेक करती हूँ, डेली, क्योंकि मेरे पास दो बेड बना हुआ है gerbera का। एक मैंने कई सारे वीडियो भी gerbera के ऊपर दे चुकी हूँ, और ये मैं रिमूव करी हूँ पत्तों को। तो मेरा जो बेड है, एक तो पिंक कलर का बेड है और एक में जो अभी मैं काम कर रही हूँ इस बेड में मल्टी कलर का gerbera है। तो देखिए इन सारे पत्ते, जो भी पत्ते आपको सड़े गले हैं ना, जो मिट्टी के साथ टच में आए हैं जो पत्ते, आप उन सबको पहले रिमूव कर दें, ओके। और मैं रिमूव कैसे करेंगे, देखिए इस तरह से काट के, आपको ऊपर से खींच के नहीं लेना है। अगर आप खींचने जाएंगे तो मिट्टी तो आपको इस समय एकदम गीली है ना, क्योंकि बारिश भी हो रही है, तो इसके रूट लेकिन उससे डैमेज हो जाएंगे। तो आपको इस समय ऐसे पत्तों को कट कर देना है, ठीक है। और उन पत्तों को आप कट करें जो साइड से फैला हुआ है जो पत्ते, और उन सारे पत्तों को आप रिमूव कर दें। इससे प्लांट स्वस्थ रहेगा, डैमेज नहीं लेकिन नहीं होगा, प्लांट आपके अच्छे रहेंगे, क्योंकि मैं ये डेली बेसिस में करती हूँ। देखिए फ्लावरिंग भी देखिए, बहुत अच्छे फ्लावर आए gerbera में, और ये हॉर्न मील का ही चमत्कार है। मैं हर तरह का प्रयोग करती हूँ, इसमें फर्टिलाइज करती हूँ, कभी कंपोस्ट देती हूँ, कभी गोबर की खाद देती हूँ। तो इस बार मैंने हॉर्न मील दिया था, तो देखिए पत्ते एकदम गहरे हरे रंग के हैं और बहुत अच्छी तरह से ब्लूम भी हो रहे हैं, और बर्ड्स भी अब अभी आए हैं बीच-बीच में, काफ़ी सारे प्लांट में बर्ड्स भी है। तो देखिए पत्तों को लेकिन इस समय आप हटा दें, और अगर प्लांटर में है तो चेक करते रहिए, पानी एकदम रुकना नहीं चाहिए।
और ड्रेनेज होल जो रहता है प्लांटर के नीचे, उसको आप ज़रूर क्लियर कर दें, पानी नहीं रुकना चाहिए, नहीं तो ये लेकिन एकदम सड़ जाते हैं, बहुत जल्दी सड़ जाते हैं gerbera. क्योंकि पिछले कई सारे वीडियो में मेरे व्यूअर्स का बहुत सारे क्वेश्चन है कि मेरा gerbera नेक्स्ट ईयर तक सरवाइव नहीं करता, इसे किस तरह से सेव रखे, इसे किस तरह से बचा के रखे नेक्स्ट ईयर तक। तो मेन कारण यही Rainy Season का है। इस समय बरसात के समय अगर आप इसे बचा लिए तो सोचिए ये साल भर आपके गार्डन में बना रहेगा, आपके प्लांटर में या ग्राउंड में। मेरा ग्राउंड में है तो मुझे, मुझे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि हर दिन मुझे इनको चेक करना पड़ता है, पानी रुका तो नहीं है। और देखिए ये पत्तों से पूरा घिर गया है ना, इसलिए मुझे अभी पत्ते को, बहुत सारे पत्ते को मैं अभी रिमूव करने वाली हूँ। और ये देखिए मेरा पिंक कलर का gerbera, ये भी बहुत अच्छा खिल रहा है। और इसके ऊपर मेरा आम का पेड़ है, तो आम के पत्ते भी बहुत गिरते रहते हैं, तो उन सबको मैं अभी रिमूव करूँगी। और ये देखिए जितने भी सड़े हुए पत्ते हैं, दिखा रही हूँ मैं आपको, देखिए सड़े हुए पत्ते, इन सबको झट से आप रिमूव कर दें। लेकिन ये, अ, अगर ये रह जाए तो ये रूट को डैमेज कर देगा, धीरे-धीरे सड़ते सड़ते ये रूट तक पहुँच जाता है। और अपने प्लांट को इस समय आप एकदम छेड़छाड़ ना करें, क्योंकि मिट्टी मॉइस्ट है। स्प्लिट भी नहीं करें इस समय, स्प्लिट करने का अलग समय होता है। और नए पौधे भी gerbera का इस समय एकदम नहीं लगाएं, उसके लिए भी अलग टाइम है। तो इस तरह से केयर ज़रूर कीजिए। और हाँ, फर्टिलाइज़र भी इस समय देने की ज-, आवश्यकता नहीं है, जो दे दिया हमने monsoon के पहले दे दिया और फिर विंटर से पहले देंगे। तो इस तरह से आप इस समय केयर कीजिए। और मैंने तो आज सारा दिन इसी में लगा दिया, <laughs> मेरे दोनों बेड में मैं कई दिनों से काम कर रही हूँ, लेकिन हाँ वीडियो तो उतना शूट नहीं होता है, तो नहीं सोचा नहीं आज एक थोड़ा सा वीडियो डाल देती हूँ आप लोगों को, क्योंकि कई सारे फ्रेंड का मेरा क्वेश्चन रहता है। मेरे पुराने gerbera के, अ, वीडियो में आपने बहुत सारे क्वेश्चन किया है, मैंने सोचा एक वीडियो शूट ही कर लेती हूँ। तो हाँ, मैं उन दोस्तों को कहना चाहती हूँ, मेरे उन व्यूअर्स को कहना चाहती हूँ जिन्होंने मुझे, अ, पिंक gerbera की, अ, फरमाइश की है, मुझसे मांगा है। तो दोस्तों मैं वो किस तरह से आप तक सेंड करूँ ये मुझे पता नहीं, आपके नज़दीक नर्सरी से परचेस करें तो शायद वही अच्छा होगा। अभी नहीं, लेकिन हाँ दो महीने बाद। देखिए मेरा काफ़ी सारा काम हो गया और अभी धूप भी आने लगी है। अभी ये समय है दोपहर का, तो देखिए धूप भी आने लगा और मेरा प्लांट एकदम स्वस्थ दिख रहा है। और जितने भी पत्ते थे साइड से मैंने सारे पत्तों को रिमूव कर दिया, जितने मैच्योर पत्ते थे, बीच वाले जो पत्ते थे मैंने सिर्फ उनको छोड़ के साइड के जितने पत्ते थे सबको मैंने हटा दिया। तो ये टिप्स आप ज़रूर फॉलो करें।
और इसी तरह से केयर करेंगे तो आपके प्लांट भी एकदम स्वस्थ रहेंगे और हेल्दी रहेंगे नेक्स्ट ईयर तक के लिए। और ये तो मेरा काफ़ी सालों से बना हुआ है। तो फिर दोस्तों अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ फिर मिलूंगी। और अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल हिट, बेल बटन को हिट कर दीजिए। तब तक के लिए नमस्कार।